हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो माई ओफिशल यूटूब चैनल प्रशांच चित्रविदी टुटोरियल्स NTPC जो की नौरत्नों में से एक है एक बहुत अच्छी गवर्मेंट और्गनाइजेशन है National Thermal Power Corporation इसमें डिप्लोमा होल्डर्स, ITI और B.S.C Chemistry या फिर Graduation की डिग्री आपके पास Applied Chemistry में या फिर Industrial में आपके लिए एक बहुत अच्छी opportunity आई है कौन-कौन सी trade के लिए है, कौन-कौन सी vacancy है यह सारी चीज़े हम इस वीडियो में discuss करेंगे तीन post है, चार post है Diploma Engineer Trainee, ITI Trainee, Lab Assistant और Store Keeper Trainee यह सारी चार post है 25 October 2018, आज से Online Registration स्टार्ट हो चुका है Last date है 24 November 2018 तो चलिए समझते हैं, और सारी चीज़े इस notification में और क्या क्या आया है सबसे पहले important dates की बात करते हैं तो 25 October 2018 से आपका Online Registration स्टार्ट हो चुका है यानि कि आज से स्टार्ट हो चुका है Last date है 24 November 2018 अब देखिए इसमें समझ लीजे, पहले आपको बता देता हूँ तीन चार post है DET यानि कि Diploma Engineer Training इसके बाद है ITI Training इसके बाद है Lab Assistant और इसके बाद है Store Keeper Training अब जो आपका DET का exam है Diploma Engineer Training इसमें Diploma मागा गया इसके लिए दो पेपर होंगे एक Stage 1 और एक Stage 2 और बाकी जो ये तीन post बची है हमारी ITI Training, Lab Assistant और Store Keeper Training इनके लिए सिर्फ एक पेपर होगा Stage 1 और ये सारे पेपर Online होंगे तो देखिए Admit Guard जो आपका First Stage का आएगा वो आएगा आपका Mid December में आ जाएगा मतलब की 15 से 22 दिसंबर के आसपास आ सकता है Tentatively Headed, Exact Date इनकी वेबसाइट पर बात में अनाउंस कर दी जाएगी इसके बाद देखिए जो आपका एक्जाम होगा वो होगा दिसंबर के Last Week में अब ये है Downloading of Admit Card for Second Stage Online Technical Test for DUT ये किसके लिए है ये सिर्फ Diploma Engineer Training के लिए है इनका जो Second Stage के एक्जाम होगा इसका Admit Card आएगा January के मिड में वही 15 से लेके और 25 जनवरी तक 20 जनवरी, 22 जनवरी तक जब भी होगा वो आ जाएगा January के मिड में और Exact Date वेबसाइट पर अनाउंस हो जाएगी और जो आपका Second Stage Online Test होगा वो आपका होगा Third और Fourth Week of January में मतलब कि January के Last Week में समझ लीगे बाकी कोई प्रॉब्लम है आप इनकी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं वहाँ पर सब कुछ दिया गया है अब देखिए यहाँ पर क्या है जो वेकेंसी है उसकी बात कर लेते हैं डिपलोमा इंजिनेर ट्रेनी मेकेनिकल में है 28 इलेक्ट्रिकल में 15 सी और आई में 10 सिविल में 2 बाकी यह जो वेकेंसी है केटेगरी वाइस वेकेंसी आप पूरी नोटिफिकेशन में देख सकते हैं केटेगरी के लिए कितनी है मेकेनिकल में सायद अन्रिजर्ट केटेगरी के लिए 15 है ऐसे सब में दिया गया है पूरी डिटेल दी गई है किस केटेगरी के लिए कितनी वेकेंसी आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं इसके बाद है यहाँ पर देखिया अब थोड़ा सा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन समझ लेते हैं डिप्लोमा ट्रेनीज के लिए क्या माँगा गया है क्वालिफिकेशन फुल टाइम रेगुलर डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल डिसिप्लिन के लिए अप्लाई करते हैं तो किस में माँगा गया है इलेक्ट्रिकल में और इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रोनिक्स में इसके बाद मेकैनिकल के लिए अप्लाई करते हैं तो मेकैनिकल में डिप्लोमा होना चाहिए और production में होना चाहिए C&I के लिए instrumentation में होना चाहिए और electronics engineering में होना चाहिए civil के लिए आपके पास civil engineering में full time regular diploma होना चाहिए और जो सबसे important बात है वो ये है कि तो diploma है आपका marks जो है आपके number minimum 70% होने चाहिए तब ही आप इसके लिए eligible हैं अब ITI trainees की बात कर लेते हैं ITI trainee Fitter Electrician Instrument Mechanic यहाँ पर क्या मांगा गया है 10th pass 10th pass plus full time regular ITI course in Fitter Electrician Oblick Instrument Mechanic Traits Lab Assistant trainee Chemistry यहाँ पर मांगा गया है Full time regular BSC with chemistry Chemistry must be subject in final year मतलब कि अगर आपके पास BSC chemistry से आपने किया है Chemistry आपका final year में है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास graduation की degree है industrial में या फिर applied chemistry में तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं अब देखिए Assistant Material Oblick Store Keeper trainee यहाँ पर क्या मांगा गया NCTVT in Store Keeping plus English Typing 30 words per minute Oblick 150 key strokes per minute और 10th pass plus full time regular ITI course approved by NCVT, SCVT in fitter electrician, electronics, instrument, mechanic trade plus English में आपको typing आनी चाहिए 30 words per minute या फिर 150 key strokes per minute preferred qualification proficiency in computer operation and familiarization with MS Office मतलब इसकी knowledge आपको होनी चाहिए इसके बाद देखिए यहाँ पर नीचे क्या लिखा गया है note में यहाँ बोला गया है Only those candidates who possesses the required qualification on or before the last date of application are eligible to apply मतलब कि अगर आपका result 24 November 2018 से पहले आ जाता है तब ही आप इसके लिए eligible हैं अगर आप इसके बाद आपका result आ रहा है या आने वाला है वही लोग eligible हैं बाकी eligible नहीं है और यहाँ पर साफ साफ लिखा है Candidates with higher qualification need not apply मतलब कि BE और BTEC वाले इसके लिए apply नहीं कर सकते हैं अब जब सेलरी की बात कर लेते हैं देखिए Diploma Engineer Training पहले तो आपका दो साल का training period होगा इसके बाद देखिए क्या है जब दो साल का training period होगा वहाँ पे आपको stipend दिया जाएगा 15,500 पर मन्त और जब वो आपका complete हो जाएगा तो आपका जो सेलरी होगा वो होगा basic पे है 15,500 3% पर अनम का आपका increment है और यह last basic पे होता है यह entry पे है 15,500 तो सेलरी आपका अगर देखा जाए तो यह बनेगा DAE यह सब कुछ आइड़ वाट करके यह आपका बन जाएगा करीब करीब 27,000 से लेके 30,000 तर ITI trainee की बात करते हैं ITI trainee, lab assistant, chemistry, trainee assistant, material, storekeeper, trainee इनका भी 2 साल का training period है training period के दुरान 11,500 रुपए आपको stipend दिया जाएगा और इसके बाद जो आपका complete हो जाएगा training period तो आपका यह हो जाएगा salary structure 11,500 आपका basic पे यह जाकर के आपका बनेगा वही 20,000 से लेके 22,000 तक अभी लेकिन exact amount नहीं बता सकते हैं कि exact कितना salary होगा because बहुत सारे allowances add किये जाते हैं ऐसे अगर इसकी बात करें तो यह 27,000 से लेके 32,000 के बीच में हो सकता है अब बाकी कौन-कौन से allowances दिये जाते हैं कौन-कौन से नहीं दिये जाते हैं सारी चीज़े इस पर depend करती हैं age की बात कर लेते हैं diploma engineer trainees के लिए maximum age है 25 साल और minimum age है 18 साल और कब बोला गया as on last date of application मतलब की 24 नॉबंबर 2018 तक minimum age आपके 18 साल होनी चाहिए maximum age 25 साल इसके बाद ITI trainees lab assistant इसकी बात कर लेते हैं maximum age 27 साल और minimum age 18 years as on last date of application 24-11-2018 अब देखिए ये जो आपका जो NTPC का जो प्रोजेक्ट है ये ये दरली पल्ली में है उडिसा में उडिसा में ही इनका प्लांट है NTPC का दरली पल्ली में वहीं पर आपका exam होगा examination centers वगएरा test center अभी आगे हम discuss करते हैं देख लेते हैं selection process पहले समझ लेते हैं diploma engineer trainee first stage online test इसमें क्या होगा आपका 120 question पूछे जाएंगे objective जानी कि multiple choice questions MCQ दो stage में होगा diploma engineer trainee पहरे stage में आपका 120 objective question होगा जिसमें कि क्या क्या होगा English होगी quantitative aptitude होगा और reasoning होगा दो घंटे का paper होगा और देखे यहाँ पर बोला गया है negative marking है 0.25 marks की qualifying marks है आपका 40% for general category और 30% है SCST और OBC के लिए यहाँ पर लिखा गया है 40% general category 30% SCST OBC candidates will be short listed at ratio of 1 to 10 for second stage online test there will be no weightage to online aptitude test in final selection मतलब की final selection में इसका आपका कोई weightage नहीं add होगा और जो candidates shortlist किया जाएंगे वो इस ratio में किया जाएंगे मतलब की जितनी vacancies है उसका 10 times second stage के लिए shortlist किया जाएंगे second stage में देखे क्या है online technical test होगा 120 question होगे objective लेकिन ये जो होगा ये क्या होगा आपका ये पूरी तरह से technical होगा बोला गया है online technical test in respective discipline will be conducted duration of test will be 2 hours ये भी 2 गंटे का होगा और ये भी आपका 2 गंटे का है यहाँ पर भी आपकी negative marking है 0.25 marks की qualifying marks है 40% और यहाँ बोला गया है offer of appointment may be issued based on merit अब ITI trainee, lab assistant, chemistry trainee, lab assistant trainee, assistant trainee, materials of the store की पर इनकी बात कर लोगे सिर्फ एक test होगा online test 120 question होगे दो part में होगा part 1 में क्या होगा general knowledge होगा सिर्फ GK जिसमें की 70 question होगा आपके GK के इसके बाद आपका part 2 है वहाँ पर 50 question होगे इसमें क्या होगा आपका general awareness, English, quantitative, aptitude and reasoning और यह जो आपका जो general knowledge test है knowledge test है यह general knowledge test नहीं है यह knowledge test है देखिए फिर से बता जता हूँ ITI trainee में क्या है 120 question होगे 2 घंटे का paper होगा जिसमें की 70 जो है आपके आपके trade से related पूछा जाएंगे जो भी आपकी trade है जैसे fitter के लिए अपलाई करते हैं तो fitter, electrician के लिए अपलाई करते हैं तो electrician से related पूछा जाएगा और बाकी जो बचे 50 question इस 50 question में general awareness, English और इसके साथ साथ आपका quantitative aptitude और reasoning और यहाँ पर भी देखिए negative marking है सही करेंगे तो एक number मिलेगा negative marking है 0.25 marks और यहाँ पर बोला गया है qualifying marks देख लिए कितना है general candidate securing 40% marks in knowledge test and 30% in aptitude test will be in zone of consideration for further short listing for skill test for SC, ST, PWD candidate this criterion will be relaxed to the tune of 25% relative to that of general candidates यहाँ पर जो आपको qualifying marks है वो है 25% test center देख लिए बोला गया है candidates have to give preference of city object town as test center while filling online application जो आप online application form fill करेंगे तो आपको 5 option मिलेंगे इस 5 में से कोई है कि आप अपना test center choose कर सकते हैं पहला मिलेगा भुवनेश्वर दूसरा कटक, तीसरा राउर केला, चौता बेरामपुर और पाच्वा बाला सोर एक बार select कर लेंगे दुबारा change नहीं कर सकते हैं और एक और चीज़ है सिर्फ और सिर्फ एक ही post के लिए apply कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ एक ही post के लिए apply कर सकते हैं ऐसा notification में साफ साफ लिखा गया है अब यहाँ पर agreement भी है जो diploma engineer trainee है इनके लिए एक लाग रुपय का agreement bond है अब ऐसा नहीं कि आपको एक लाग रुपय जमा करने हैं ऐसा नहीं होता है यह होता है कि आपको बोल दे जाएगा कितना बोला गया है to serve the company for minimum period of three years training complete होने के बाद आपको तीन साल तक यहाँ पर job करनी होगी अगर आप नहीं करते हैं तो आपको यह एक लाग रुपय आपको NTPC को देने पड़ेंगे किसके लिए है यह general candidate और OBC के लिए SC, ST, PWD के लिए है 50,000 यह SC, ST और PWD के लिए इनके लिए कितना है 50,000 जनरल category के लिए 1,00,000 अब ITI trainee और lab assistant की बात कर लेते हैं इसमें कितना है इसमें जो आपका agreement जो bond है यह है 50,000 रुपय का और general और OBC के लिए SC, ST और PWD के लिए 25,000 रुपय का और बोला गया है कि minimum 3 years तो आपको यह amount 50,000 जनरल category OBC वालों को देना होगा और 25,000 आपको SC, ST और PWD candidate को देना होगा इसके बाद यहाँ पर देखिए बोला गया है आपका medical test भी होगा Candidate should have sound health Before joining candidate will have to undergo medical examination अब यहाँ पर देख लिए कैसे apply करना है Online आपको apply करना है NTPC की website पर जाकर पहले आपको क्या करना है पहले आपको जाना State Bank of India यहाँ से आपको क्या करना है यहाँ से आपको एक चलान firm आपको मिलेगा आप इनकी website NTPC से चलान firm डाउनलोड कर सकते हैं चलान firm डाउनलोड करने के बाद आपको जाकर के वहाँ पर State Bank of India में आपको अपना चलान जमा करना होगा General Candidates के लिए और OVC Candidates के लिए 300 रुपए फीज है SC, ST, PWD, X-Service Man, इनके सब के लिए किसी के लिए कोई फीज नहीं है General Candidate OVC Category के लिए 300 General Category और OVC Category के लिए 300, बाकी किसी के लिए कोई फीज नहीं है चलान आपको जमा करना है, यह आपको account number दिया गया है चलान form वगरा इनकी website पर available है, यह सारी चीज़े आपको वहाँ पर भरनी होगी जब भरने के बाद पैसे जमा करेंगे, तो आपको bank एक journal number देगा और इसके साथ साथ आपको जहाँ पर आपने जमा किया है, वहाँ का branch code देगा branch code आप सभी को internet पर मिल जाता है, नहीं अगर उन्होंने दिया है तो आप internet पर search कर सकते हैं इस bank का branch code क्या है, नहीं तो जब आप वहाँ पर चलान जमा करें तो उनसे पूछ सकते हैं आपको इसमें branch code भी लिखके देदेगे, तो यह सारी चीज़ेद आप मिल जाएंगी, इसके बाद आप online apply करेंगे, वहाँ पर आप से यह पूछेगा, जर्नल नंबर तब आपको वहाँ पर यह जर्नल नंबर फिल करना होगा fees once paid will not be refunded under any circumstances तो यह है पूरा हमारा इस notification के बारे में, जो कुछ भी information थी मैंने आपको बता दिये हैं, अगर कोई और query है, कुछ पूछना चाते हैं, तो आप comment करके बिल्कुल पूछ सकते हैं notification का link, online application का link मैंने आपको description में दे दिया है, और चलिए एक बार मैं आपको दिखा भी देता हूँ इसकी online website पर की कैसे apply करना है, link मैंने आपको description में दे दिया, यह है NTPC का official website जहाँ पर आपको apply करना है, अब यहाँ पर लिखा हुआ है discipline applying for, अब यहाँ आपको जिसके लिए apply करना, diploma engineer ने electrical के लिए, तो electrical select करिए, उसके बाद proceed पर click कर दीजिए, आप यहाँ से पूरा form fill कर सकते हैं, और भी कोई जानकारी कुछ पूछना चाते हैं, कुछ भी जानकारी लेना चाते हैं, तो आप comment करके पूछ सकते हैं, so thank you so much guys, thank you for watching.